Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. देखिए सुबह का समय है और जल्दीबाजी है आज मैं। आ, मेरे हस्बैंड कहीं आज टाइम से पहले ही कहीं जाने वाले हैं। जैसे कि वो दस साढ़े दस बजे निकलते थे घर से, तो आज उनको थोड़ा जल्दी जाना है, तो मैं जल्दी जल्दी खाने की तैयारी कर रही हूँ। और देखिए गोभी आलू मटर की सब्ज़ी बना रही हूँ और ये मेरे पालक और बथुआ का साग बनकर रेडी हो चुका है। तो वैसे तो घर के थोड़े काम हो चुके हैं और और भी बहुत सारे काम करने बचे हैं। तो ये थोड़े मैं बीच बीच में इसको बंद करके घर के दूसरे काम भी निपटा लेती हूँ। और जैसे कि एक दो दिन से मेरा वीडियो नहीं आया है, मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब चल रही है, तो सुबह भी मैं थोड़ा लेट से ही उठती हूँ, इस वजह से काम भी लेट होता जाता है। ये देखिए मेरे घर में किचन वेस्ट कितने सारे मतलब सब्जी के कटिंग वगैरह निकले हैं, तो इससे मैं कंपोस्ट बनाती हूँ फ्रेंड्स। मेरे घर के साइड में जो थोड़ा सा जगह है उसमें मैं एक गड्ढा कर दी हूँ, वहीं पर जितना भी किचन का सामान निकलता है, फ्रूट्स वगैरह के छिलके निकलते हैं, तो वो सब मैं उसी में कंपोस्ट में डाल देती हूँ। तो ये मैं इसको फेंकने जा रही हूँ वहीं पर। और जैसे कि ठंडी थोड़ी सी घटी है घर में, मैंने स्वेटर वगैरह नहीं पहना है क्योंकि वैसे भी मैं मुझे अभी आम, आम, जैसे कि मेरा पूरा काम अभी हुआ नहीं है, तो मुझे बचे हुए काम करके नहाना धोना भी बचा ही है अभी। तो आ, फिर नहा धोवा कर मैं स्वेटर पहन लूँगी क्योंकि उसके बाद ठंड लगने लगती है। तो ये देखिए मैं कंपोस्ट जहाँ बनाती हूँ वहाँ पर फेंक के आई हूँ, डाल कर आई हूँ। तो इन दो महीने तीन महीने में बन जाते हैं खाद जैसा सड़ गल के, और वो बहुत फ़ायदेमंद होता है पेड़ पौधों के लिए। तो मैं ऐसे ही डेली डाल दिया करती हूँ। अभी ठंडी है तो बहुत सारे सब्जी होते हैं घर में, तो बहुत सारे निकलते हैं उस तरह के, बहुत सारे सब्जी के कटिंग वगैरह। और ये देखिए मैंने नहा लिया है और मैं आ गई हूँ किचन में। और ये मेरी बिल्ली देखिए, जब घर में कोई नहीं रहता है तो ये मुझे कंपनी देता है बिल्ली, तो ये मेरे साथ साथ घूमता है। और उससे आज इस मछली की स्मेल भी आ रही है, तो पूरा वो किचन के गेट पर ही खड़ा है। और मैं मछली बनाने जा रही हूँ, मछली की करी, तो आ, मसाले की तैयारी कर रही हूँ। और ज़्यादा टाइम तो नहीं हुआ है अभी, खाने वाले तो अभी आएंगे नहीं, मतलब लेट से आने वाले हैं सब। लेकिन आ, जैसे कि मेरा तबीयत ठीक नहीं है तो मैं सोच रही हूँ कि जल्दी जल्दी बनाकर मैं अपना काम कंप्लीट कर लेती हूँ। वैसे मैं थोड़ा लेट से खाना बनाती हूँ, लेकिन आज मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मैं थोड़ा रेस्ट करूँगी फ्रेंड्स, तबीयत ठीक नहीं है मेरी। तो मैं जल्दी जल्दी अपना काम कंप्लीट कर रही हूँ, देख सकते हो। और घर में अभी फ़िलहाल कोई है नहीं, मैं और मेरी बिल्ली है बस। तो बस धीरे धीरे काम हो रहा है मेरा। और जैसे कि थोड़ा दोपहर के बाद ठंड लगने लगता है तो उसकी स्टार्टिंग भी हो चुकी है।
हल्के हल्की ठंड लग रही है घर में और बाहर जाओगे तो धूप ही भरा पड़ा है, लेकिन घर के अंदर फिर आने से ठंड ही लगता है। तो ये मैंने सारे मसाले जो मछली में लगते हैं वो सब धो लिए हैं, लहसुन वगैरह। और ये मैं धनिया साफ़ कर रही हूँ फ्रेंड्स। आ, मेरे ही मतलब आ, मैंने ही अपने ग्राउंड में धनिया लगा के रखा है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़े और होते तो अच्छा होता। तो ये सुबह मैंने तोड़ के रखे थे, तो मैं अभी थोड़े से और तोड़ कर लाऊंगी, क्योंकि मछली में अगर आप काट कर लास्ट में बहुत सारे धनिया रखते हो तो उससे उसका स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये मेरी मछली फ्राई हो रही है, देख सकते हो। तो ठंड में मुझे चिकन से ज़्यादा फ्रेंड्स मछली ही पसंद है, क्योंकि आ, मछली ही अच्छा लगता है। ऐसे गर्मी में मैं चिकन खाती हूँ ज़्यादा, और ठंडी के मौसम में मेरी डिमांड ज़्यादा मछली की रहती है, क्योंकि मैं मुझे पसंद है, मेरे बच्चों को भी पसंद है। तो मैं मछली बना रही हूँ दोपहर के खाने में। तो ये देख सकते हो, कोई जल्दीबाजी नहीं है। और मैं ये जा रही हूँ धनिया लाने, धनिया का पत्ता जो कि मैं डेली ही तोड़ती हूँ, लगभग सभी सब्जी में रखती हूँ, मैं लगाती हूँ। और जब तोड़ती हूँ तो ऐसा लगता है कि चलो ख़त्म हो गया अब, लेकिन जब फिर नेक्स्ट टाइम तोड़ने जाती हूँ तो फिर बहुत सारा तोड़ कर लाती हूँ वहीं से। और जैसे कि तबीयत ठीक ना होने के कारण मैं ग्राउंड की सफाई भी नहीं कर पा रही हूँ। ये देखिए मैं धनिया का खेत, और बीच बीच में बहुत सारे जंगल हुए हैं जिसकी मैं सफाई भी नहीं कर पाती हूँ। और ये वीडियो में ठीक से दिख भी नहीं रहा होगा फ्रेंड्स। धनिया की पत्तियाँ हैं जो मैं ऊपर से ही थोड़ा थोड़ा तोड़ लूँगी, फिर वो दो चार दिन में नई पत्तियाँ भी होना स्टार्ट हो जाती है। जब देख सकते हो धनिया मतलब कुछ तो है और कुछ मैं तोड़ने आई हूँ यहाँ पर। और जैसे कि अभी अभी हम फिर से अगर धनिया बोने जाते हैं तो शायद नहीं होगा। और मुझे ऐसा लगता है कि मेरे ग्राउंड में मैं हमेशा मतलब बारहों महीना अगर धनिया लगा कर रखूँ तो बारहों महीना के लिए मुझे ऐसे धनिया का पत्ता मिल सकता है सब्जी में डालने के लिए। लेकिन इस विंटर सीजन में ही ये होता है मेरे खेत में। अगर मैं सोचूंगी कि अब फिर से मैं मट्टी साफ़ वगैरह करके फिर से धनिया बोऊँ तो नहीं होता है, क्योंकि अब बरसात आने वाली है तो बरसात में सब बह जाते हैं बीजे वगैरह। और मैंने ट्राई किया है इससे पहले भी धनिया बोने का दूसरे सीज़न में, लेकिन नहीं हुआ वो। बस ये इस ठंडी के सीज़न में ही होता है। तो थोड़ा थोड़ा करते करते देखिए बहुत सारे जंगल हो गए हैं और मेरा धनिया भी टूट चुका है बहुत बहुत सारा। तो यही है मेरा खेत फ्रेंड्स। मैंने इसके बगल में थोड़े से जो घर में आलू होते हैं, जो आलू में पेड़ निकल जाते हैं, वैसा हो गया था मेरे घर में, तो मैंने उसे भी इसी के साइड में लगा दिया है।
और वो छोटे छोटे मतलब उग आलू के पेड़ भी उग चुके हैं। और जैसे कि मुझे तो लगाने आता नहीं है, बस ऐसा मैं जानती हूँ कि पेड़ होने के बाद से उसे लगा दिया जाता है माटी में। तो देखिए आप ये इस तरह से मतलब एकदम घरेलू पद्धति से मैंने लगा दिया था आलू को काट काट कर। तो ये दो रैली है जो कि अच्छे कंडीशन में ही है, देख सकते हो अभी तक तो। इसमें आलू कितना निकलेगा वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन अभी तक तो देखने में अच्छा ही लग रहा है। तो यही है मेरा वीडियो फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ आप लोग से। Bye bye.